Good morning students, this is your biology class In my previous video, I have discussed about the structure of DNA I have completed till the structure of nucleotide We have seen structure of nucleotide, किस किस से मिलके, nucleotide मिलके बना हुआ होता है nitrogenous base, sugar और phosphate group से जब तीनों add हो जाते हैं तब उसको एक nucleotide कहा जाता है इसी तरीके से जब बहुत सारे nucleotide आपस में arrange होते हैं तब उसको poly nucleotide कहा जाता है तो हमने क्या देख लिया था structure, purine, pyramidine ठीक है और इसके बाद oligosaccharide, carbohydrate के बारे में जाना था व्यूकि इसमें panto sugar होती है डी ओक्सी राइबो शुगर जो DNA है DNA किसका बना होता है डी ओक्सी राइबो शुगर, panto sugar होती है लेकि उसमें oxygen remove हो जाती है तो उसे डी ओक्सी राइबो शुगर कहा जाता है और RNA में राइबो शुगर होती है पैंटो शुगर ही बवे मतलब एड़ होती है और डिान्य में डियॉक्सी राइबोस्झुगर जब नाइट्रोजिनश बशम सकता है पूरी फिरिमीदिन इसमें और ग्वाणिन है तो उसके बाद फिर क्या पढ़ा था हम ने यह मैं जो नाइट्रोजिनश भेस होता है और पंटो यो न्यट्रोजनस भी जो बोंडन बनता है उसे गलाइकोशाइडिक ब कहा जाता है उस्टेम्स को मैधक बनता है जो कि शुगर और नइट्रोजनस सब्सक्राइब का मिद disagreed साइड कहते हैं जो नुकलियोसाइड में फॉस्पॉरिक ए Bardzo होता है फॉस्पाइड्ट這樣的 अब तेल पवार्स हेसीट कि इनए टायड इनक अवर्टे का जी होता है इसी नाइयोकन चुरी यह ऑन ते था? ओ होता है सिंगल तो जो पैंटो शुगर है और यहां पे जब आडिनीन इसमें तो प्लूज एसिड कहां पे एड ओगा फिब्ट वाले कार्वन पह पांटो शुगर के फिफफ वाले कार्वन पे फॉस्फोरिक ऐसेड एड होता एस्टर बॉंड जब एक एसेड एक एल्कोहल से रियाक्ट करता है तब उसके बीच एस्टर बॉंड बनता है और वाटर का लॉस होता है यसे कि यहां पर दिखाया इस्ट्रक्चर एस्ट्रीपी ओफोर है यह इधर पैंटो शुगर का इस्ट्रक्चर है उसमें एडिनिन पैंटो शुगर हो गई यहां पर यह एडिनिनिस में एड है अब जो फिफ्ट वाला कार्बन है पैंटो शुगर का उसका जो हाइड्रॉक्सिल ग्रूप है तो उसमें से हाइड्रोजन और जो फॉस्पोरिक एसड है उसमें से ओवेच ग्रूब मिलकर वाटर का रिलीस कर यहजां फॉस्टर लॉस्ट करिंते हैं हैं के जोंद बनता है यह मैंस यहां प्रूहग टोंता मिलकर सब्सक्राइब याम और होता है पॉस्पोरगों इसटर हो रहा है यह पाता है कर टो हैए ते लुक्त बनना था वो कहता गलाइक तो नुक्लियो्टाराइड किया है फैंटोशुगर में जिभ्न को नुक्लियोश्टाराइड को जाता है तब तीन चीजों को मिला के नूक्लियोटाइड कहा जाता है नूक्लियोटाइड और रिम डिफ्रेंस है पैंटो pro return में अडियोटाइड जब भी नूक्लियो में फॉस्पेट ग्रूब्ब एlike अब defense आप और यह 815 जिए एक पैंटोश और है जो है विख्वाल आप裡面 दूसरा अर्वाला कारवन अब फिफ्ट वाले कारवन पार्वन क्या एड़ा पर पुर्शत और पेले निपैस अब है यह एक पूरा क्या यह प्रक्टर laws स्टक्चर अब Korea अ отвечiknow यह जूड़ते कैसे कि सीपंक्यम्यॉथ में जूद केहले जो कहीं से तो च्छेन्स-टार्ट होगी ना तो च्छीन स्टार्ट हो रही है कहां से यहां से यह क्योंकि यह आपक कार्बन वाला विद कार्बन यह उसlü हिस वाला phosphate group free है इसका तो यह five five dash and free है और फिर इसके बाद क्या होता है जो दूसरा nucleotide का अगर structure देखें तो यह दूसरा nucleotide है ठीक है यह दूसरा nucleotide है यहाँ पर यह जो carbon है फिफ्ट वाला इसका phosphoric acid जैसे वहाँ पर इन्ने reaction कराता है यहाँ पर इसके hydroxyl group से और इसका इसका एच और इसका ओएच फिर वाटर लूस करके यहाँ पर डाई इस्टर बॉन्ड बना लेगा फॉस्वेट और शुगर के बीच में एस्टर बॉन्ड बन जाएगा तो इस तरीके से एक चेन बन जाती है बहुत सारी जो न्यूक्लियोटाइड हो आपस में वाटर लॉस करकर के यहाँ से जो उसका 123 थर्ड वाला गरफ्र एंट होता है तो इसका जो एनड कौन सा फ्री रहता है वह फ्री डैसे प्री चा पेंड्योट और फास्टे गरूप हाँअ फॉस्पेट ग्रूब एड नहीं होता है एंड फ्री होते हैं तो एक जो चेन है वह फाइव डैश री डैश एंड तक चलती है इस तरीके से कितने भी मॉलेक्यूल बना लो इसके नुक्लियोटाइट के यही एक पूरा सीक्वेंस बनता चला जाता है फॉस्पेट ऑल्वेस जहां से चेन स्टार्ट होती है वहां का फॉस्पेट गुरूप क्या है हमेशा फ्री रहता है वहां पर कोई अडिशन नहीं होता है इसलिए वह फाइव डैश एंड कलाता है फिफ्ट का रियक्टिव गृप फ्री है तो पांच पे जो फिफ्ट वाला कार्बन है उसका रि लेकिन जो लेकिन लेकिन जो होता है वो सिंगल चेन का नहीं बना होता है दो दो चेन का बना होता है जैसे एक चेन हो गई इसकी यह एक चेन हो गई इसमें कि देखो क्या है फॉस्पेट शुगर और नाइट्रोजनस वेज इसे पी एसन से रिप्सेंट करा है तो जो पहला वाला फॉस्पेट ग्रूप जो है वो फाइव डैश एंड पे है वो कैसा है फ्री है तो यह फाइव इसका फॉस्पेट ग्रूप नहीं है इस तरीके से यहां पर यह थार्ड कारवन पर यह फॉस्पेट ग्रूप एड होता चला जाता है और जो लास्ट वाला पैंटोश मतलब नुकलियोटाइड होता है उसका फ्री डैश एंड फ्री होता है अब देखो जो एक चेन हो गई एक चेन क्या होती है एक चेन इधर चलती है तो लेकिन यह कैसे चलती सीधी सीधी नहीं चलती है तो लेकिन यहां पर उपर प्री नीचे 5-1 फ्री होता है मीज इसको पलट दें यह वाली जो चेन है पहली वाली इसको उल्टा कर दें तो 3-1 क्या हो जाएगा उपर आजाएगा और 5-1 नीचे आजाएगा क्योंकि जो नाइट्रोजनस बेसे वह नाइट्रोजनस बेस से एड होता है अगर हम ऐसे नाइट्रोजनस बेस से जोड़ता है इसलिए यह एंटी पैरलर सीरीज होती है इसको उल्टा करके एड कराया जाता है और जो नाइट्रोजनस बेस होते हैं वह आपस में हाइड्रोजन बांड के थूड़े रहते हैं हाइड्रोजन बांड जो होते हैं वह बीक बांड होते है लेकिन जो डाइइस्टर बांड होता है जो की फॉस्फोरिक एसड और शुगर के बीच बनता है वह बहुत मजबूत होता है वह इसली ब्रैक नहीं होता तो जो डीने का मॉलीकूल है उसमें तीन तरीके के बांड होते हैं एक ग्लाइकोसाइडिक बांड जो की पैंटो के बीच में बनता है तो तीन तरीके की बन बनते हैं इने में बैकबोन अब आप यह पूछ जा सकता है कि बैकबोन और डीने क्या है तो शुगर और फॉस्फाट यह बार्ट बनाते हैं नहीं बनाते बैकबोन क्या है important question in the MCQ it can be a शुगर और फॉस्पेट के बीच जो बांड हमने अभी बताया था वो क्या है फॉस्पोडाइस्ट बांड है अब देखो यह किस तरीके से चेंज जुड़ी होती है यह फाइव डाइश एंड है पहला वाला एक थ्री डाइश एंड है तो फाइव डाइश एंड पे यह कब होगा है थी तरीके से थर्ड वाले कारवन से दूसरी फास्पेट ग्रूप है और लास्ट है यह यह कि यहां पर फ्री यहिद नहीं है तो एक सीरीutanे तो इसे पर लाज है क्दम प जो चाहँ कि यहां पर कर लेंगा तो अपस कर लेंगे तो फिर फिर्ड वाले कारवन पर क्या होगा ओट होगा जो की भाहाँ पर क्या कर रहा था पहली वाह रिलीज होके वॉटर लॉस होगे फॉस्पट्ट गुप हो जारा था तो ति दूसरी सीरीज यह द्रीज एट फ्रीड़फ तो इस खुद का पहले और यहां पर कोई फॉस्पट ग्रूपए नहीं है एटस यह एंडीज द्रीफ डश फॉर्फ देशन अब ही कारवन पर छाघी नहीं यहां पर फॉर्फ ट्रू चू ओह और रहें तो सीच्थ्ट बाले कारवन पर यहां पर देखो यह थर्ड वाला कारवन इसका वाटर रिमूव हो जाएगा यह डाइस्टर बॉंड बना लेगा इसी तरीके से आगे चेन बलती जाएगा डाइस्टर बॉंड बनता जाएगा फिर जो यहां पर आएगा फाइव डैश एंड का यह पॉस्फेट ग्रॉप है यह कैसा है फ्री है यहां पर तो यह कौन ची सीरीज हुई थ्री डैश एंड से लेके फाइव डैश एंड तो यह एंटी पैरलल सीक्वेंस है एंटी पैरलल चैन है इसकी डियने की अधिया हो गया देखो तो एक सिरा क्या है थ्री डैश एंड से लेकर वायव डैश और दूसरा कैसा होगा और फाइव डैश सरी यह इनटी पैरलल नहीं है सीधी सीधी इसमें मतलब लाइन्स नहीं एंटी पैरलल ना पोजट हैं इंके लेजन बेस के 20 हैड्रोजन बाइन बनता है जो कि strong नहीं होता है light bonds होते है फॉस्पोर डाइस्टर बांड कैसा होता है बहुत strong bond होता है करक्टर्स्टिक बांड है DNA का जो कि बहुत ज्यादा strong होता है ठीक है तो यह था DNA का पूरा structure ठीक है I hope this is clear to all of you क्या क्या देखती है अमनों DNA के structure में polynucleotide की chain है ठीक है nucleotide की chain एक nucleotide के इसका बनावा होता है उसमें क्या के component होते हैं और जो कैसे वो जुड़ते हैं आपस में और दो एंटी पहला sequence बन जाते हैं चीक है कोई डाउट है तो आप लोग फूच लेना मार्क योग अटेंडन्स कमेंट सेक्शन में मार्क कर देना ओके थेंक यू